जितने भी शुडेंड बीएफए पेटिकल एक्जामिशन के तयारी कर रहे हैं और भी सभी इनवर्शिटी के लिए और किस तरह कॉंपोजिशन बनाएगी और किन-किन बातों का ध्यान दे और किस मैथपूर प्रांग को ध्यान रखकर अपनी कॉंपोजिशन को बैस बना सकत पर ध्यान दें और बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा आपका यह किमति सुझा हमारे लिए सबसे इंपॉर्ट रहेगा वेल्कम इस्टुडेंट आइम एस्पी नाइडी आपका स्वागत करते हैं आज का जो कॉंपोजिशन है वो है एक कोरियर को लेकर है कोरियर मे तमाम तरह एक चीज़ को आड़ कर सकते हैं कोरियर वालों में या पीजाई डिलिवर करता है या फिर आपका पार्शल करता है तो कोरियर वालों का अज का टॉपिक है पहले आप इसको ड्रॉ कर लिजिए उसके बाद हम समझेंगे इसके में फैक्ट के बारे में में इपॉ को बहुत अच्छे तरीके से शोब कर सकेंगे दिखा सकेंगे तो सबसे पहला पॉइंट होता है किसी भी कमपोजिशन को ड्रॉ करने से पहले सबसे पहले पेपर सही होना बहुत ज़रूरी है पेपर में जो कॉट्री सीट सबसे अच्छा होता जिसका जिसम 150 या उससे उप हो सकता है तो बेस्ट रहेगा और दूसरा मास्किन टेफ और तीसरा जो है साइच और उसके बाद जो एक ब्रस जो होता है बहुत इंपोर्टन्ट है प्लस इक साइनिंग वाला जो है जगह आप दो जगह पाई रखें और हां आपको कलर करने करते समय आपको असुविधा नहीं होनी चाहिए कलर करते समया सुविधा का मतलब है यदि आप अच्छे से बैठ जाएए ऐसा नहीं है कि 10-15 मिट बाद आप ठक जाते हैं तो पहले बात है कि अच्छे से बैठना बहुत जरूरी होता है अच्छे से बैठ जाएए साथ में सबसे पहले जो हैं आपको बैग्राउंड खुमन फिगर अच्छे से ड्रॉ कर ये धाँ रखे कि ऐसा कोई हिस्सा कटे ना जिसके वेज़े से अनकंफर्टेबल आपके ड्रॉइंग में नजर आवे हुमन फिगर ज्यादा बड़ा नहों जाए इसका धाँ रखें प्रस्पेक्ट्टू का प्रॉपर धाँ रखना है प्रस्पेक्ट्टू में क्या है कि जो पर्षन सामने है वो बोल्ड है यदि पर्षन उसकी जो मीन सब्जेक्ट के कॉर्डिंग वो थोड़ा दूर है तो वो छोटा दिएगा ठीक है तो वो करक्टर को ध्यान रखेंगे इसके अलावा आप ये ध्यान देखेंगे चेहरे क जो भाव है वो कैसा है जो कप्ड़ा पहरा हुआ है उसका कलर ट्रोंस उसका डार के रिया कहां-कहां है इन सब चीजों को पहले से जैज कर लिया जाता है और कोरियर वाला है तो उसके कॉड़ी मैंने क्या-क्या चीज़े आड कर रखा वो आप देख पा रहे हैं तो वो च चीज़े आपके टॉपिक से संबंदित होना चाहिए तो इस चीज का बिशिर ध्यान दे और हां कभी-कभी होता है कि स्टूरेंट जब कलर कर रहे होते हैं तो एक ही कलर से सारे फीगर को फिल करनी कोश्च करते हैं सिंपल सी बात समझें जहां पर छोटा एरिया है वहां प देखें कि कौन सा ब्रेश से आफ कंफडैल हैं कई लोग संबाइग की प्रश्यूज करते हैं कई स्टूरेन चीज सिब मैश करते हैं कई लोग जो है प्लास्टिक की बालों का प्रियोग करते चेए तो अलग-अलग अनभा होता है आप नसस content किसी से फोन्फडै म. spros-afोन आपके लिए best होगा Water color का नियम होता है कि जहां पर dark एरिया है वो आप dark करके उसको आप flow कर सकते हैं या फिर light to dark कर सकते हैं ये नियम होता है ति इस तरीके से भी आप subject को उभार सकते हैं यदि आप beginner हैं तो आप business ध्यान देखे कि human character में भी से ध्यान दीजें क्योंकि human character में यदि आप face बड़ा बना रहे हैं body छोटा बना दे रहे हैं हाथ up down हो जा रहा है body थोड़ा अच्छी नहीं लग रही है तो इस पर ये मतलब है कि आपको human figure पर ज़्यादा अभिहास करने के जोड़त है और उसे layout दो तीन बार करकर ही आप अपना final outline करें ज्यादा रहे च्छा रहेगा कई student की यादत है कि final जो है वो work करना ज्यादा सुनिची समझते हैं लेकि मैं आप लोग से कहना चाहूँगा beginner को कि आप कम से कम दो बार नहीं संपभ होता है कम से कम एक ही बार करें लेकिन एक बार layout करके confirmation कर लेज़े कि आपका human figure के drawing कैसी है ऐसा तन्वही है कि figure में ज्यादा उताचावा रहा है तो ये जरूर समझ है ये चीज समझने के बाद आप final work करते हैं तो आप देखोगे कि आपका confidence level और बढ़ जाता है ठीक है आपको 90 minute के अंदर अपना figure complete करनी है तो आपके पहले से आप जब practice कर लेते हैं तो उस frequency के साथ कर सकते हैं बीगिनर को ये जरूर अनुभा होना चाहिए कि कौन से रंग मिलाने से जाला रंग बनाए जा सकते हैं जैसे कि हरा रंग कैसे बन सकता है वाल रंग किसे बन सकता है पिंक रंग कैसे बनता है और एंज कैसे बनता है तो दूती रंगों का भिहास आपका जरूर होना चाहिए आप लिखित के तरब पर नहीं अपी तुँआप practice के according आप जरूर कर लीजें यादि आपको multiple रंग बनाने में दिक्कत होती है beginner तो आपको 20S तरब पे ज्यादा सेट वाले रंग का प्रयोग करना चाहिए जिसमें 18S वाला आता है 24S वाला रिक्मेंट करूंगा कि आप 24S वाली रंग को लिए वह ज्यादा अच्छा रहेगा तो इसमें multiple रंग मिलेंगे तो आपको color fill करने में या color dull हुलने से आप बचा सकते हैं और figure को बहुत fastly कर सकते हैं तो यह जरूद्हान दें इसके अलावा आप जहां भी वर कर रहे हैं तो आपका जो पैट साइज होना चाहिए थोड़ा सा आप अपनी eyes के according रखें कभी को फ्लाइट रख रहे हैं जिसके वाज़ी से बैक वाला एरिया होता दिखता नहीं है तो पहले बात है कि आपका दिखना जो सही है तो थोड़ा सा उपर से जो है आप उठा लीजे ताकि आपको proper phrase देखें जैसे कि आप अभी reference द करते हो तो उसमें आपको light का विश्य ध्यान देना होता है कि कोई व्यक्ति है तो उसकी परचाएं से उसके वास्तिक्त होने का अनुभव मिल जाता है तो हर subject में हर object के नीचे shade देना बहुत जरूरी है तो shade अवस्य जरूर add करें अब subject में shade area में जितना layer add करेंगे उतना subject म उभार पनाएगा यह ध्यान रखें इसके अलावा आपको छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देनी है कि कि आपको पतले ब्रशे आप color कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं यदि आपको color करने में असुविदा होती है तो मेरा सुझाव है कि आप color के लिए पहले से आप इसे से कर पाएंगे तो मुझे आशा है कि यह जितनी भी बाते मैंने बताये होगा आप इसको ध्यान रखा होगा और यदि पूरी बाते आपने समझ लिया है और पूरी बात समझ लेंगा और इस नियम के according करती हैं तो रियली में आप अपना composition आपना watercolor आप जो कर रहा है उ इसे सुथरेंग विस यू अल बेस्ट